बिस्मिल्ला रमानरहीम असलमलेकूं आज हम मार्केटिंग कलेक्टर नमबर 4 स्टार्ट करेंगे और आज क्या हमारा टॉपिक होगा मार्केटिंग फंक्शन्स मार्केटिंग फंक्शन्स की अगर बात की जाए तो हमारे कई सारे मार्केटिंग के ऐसे लेक्टर होंगे जो आपस में मिक्स होना शुरू हो जाएंगे जैसे कि market mix क्या है, process of marketing क्या है, marketing management क्या है तो इस तरह की कई सारी चीज़ें होंगी और मैं कोशिश करूँगा कि हर topic के साथ आपको कोई ना कोई एक ऐसी example दूँ जो आपने उस question के साथ attach कर देनी है जो ultimately आपको आगे याद रखने में help देगा और ultimately क्या होता है, जब आपका concept clear होता है तो आप mcq-based question भी attempt कर सकते हैं और lengthy question भी attempt कर सकते हैं तो अगर आप इस word पे गोर करें functions तो ये आपने main की आपका काम करेगा इस question को याद करने में तो functions की जब बात की जाती है तो आप कोई भी चीज ले लें तो उसके क्या function होता है let's suppose हम television की बात करते हैं तो television के क्या function है television के ये function है कि जब आप उसको television को चलाने के लिए आपको सबसे पहले तो बिजली की जरूरत है साथ में cable की जरूरत है फिर उसके साथ आपने उसको control करना है बटन्स की जरूरत है, remote control की जरूरत है और उसकी proper functioning की जरूरत है और साथ में आपके बिजली का on होना cable का on होना भी जरूरी है और आप उससे क्या इस्तवादा हासल कर सकते हैं आप उससे news update हासल कर सकते हैं ड्रमा देख सकते हैं या कोई और भी TV talk show वगरा कोई भी आप देख सकते हैं जो program लगते हैं तो TV का क्या function हुआ जो मैंने आपको बताया कि यह यह function है और TV को चलने के लिए उसकी क्या क्या requirement है सेम इस तरीके से आपके पास cell phone है तो cell phone के क्या function है आप उस पर movie देख सकते हैं आप internet से connect करके अपना कई भी eyes search out कर सकते हैं आप call ले सकते हैं call receive कर सकते हैं call कर सकते हैं दूसरों से connect कर सकते हैं इसके इलावा आपको game खेल सकते हैं entertainment का एक method दूसरा इसके इलावा आपको event capture कर सकते हैं उससे movie और बना सकते हैं कि लेटिस्ट जालन में निकी में बात काय रहा हूं तो मतलब जो भी चीज होती है उसके कुछ न कुछ functions होते हैं वह जब functions उसके साथ hatch हो जाते हैं कोई भी चीज हो उसके साथ कुछ न कुछ functions attached हो जाते हैं को marketing की जब हम बात करते हैं तो marketing itself क्या है किसी भी department के अंदर marketing किसली होती है ताके वो दूसरे जो बाहर के हमारे stakeholders हैं जो specially targeted customer हैं consumer हैं जो हमारी product को purchase करेंगे हमने उनको ढूंड के उनसे क्या करना होता है उनसे हमने उनको ready करना होता है ताके वो हमारी goods को buy करें हमने market पे research करनी होती है marketing का क्या काम होता है कि वो information ले कि लोगों की जरूरत क्या है वो क्या चीज़ खरीदना चाते हैं और जब हमें पता चल जाए तो यह information आपने disseminate करनी होती है अपनी production department को अपनी management को और उन्होंने क्या करना होता है decision लेना होता है और वो product बनानी होती है जब वो product बन जाती है तो आपने जिस customer को search किया था जिस से आपने order लिया था उसको वो चीज़ भेजनी है तो क्या मतलब वो कि जो production का process है वो within department है जो आपने information देनी है वो आपने management को देनी है या जो production department है production manager है उसको आपने बताना है वो आगे जाके R&D से बात करके उसके design करें आपने सिर्फ और से specify करना है कि जो बार customer है उसकी आने वाली जरूरियात क्या है वो कौन से feature चाहते है या आपकी जो market niche है उसको आप target कर रहे हैं वहाँ पे आपकी product में कौन से additional features होने चाहिए जो specific group of customer आपको demand अपनी put करता है और जिसको आप fulfill करने की कोशिश करते है तो R&D जो है वो उसके काम करती है डिजाइन करती है production उसको produce करती है जब produce हो जाती है तो आपने जो order लियाता है वो आपने बेई देनी होती है वो चीज़ आगे finance का काम होता है कि वो कैसे उनसे पैसे collect करते है या methodology उनकी क्या है तो marketing department चुकि हमारा subjective marketing हमने market के functions को ज़्यदा concentrate करना है तो जब आपने उस भी करना होता है अपने पास रखना होता है जब वो collection के लिए आते हैं या आप उसको deliver करना चाहते है तो वो आपकी product ultimately customer तक पहुंच जाती है customer उसको receive करने के बाद उसको use करता है use करने के बाद उसको after sales services को चाहिए होती है उसको कही problem आता है तो वो आपसे information लेता है आपसे department के साथ तो marketing का function क्या है लोगों से information लेना उन से बात चीद करना अपनी जो function दें वो अपने production department को बताना और जो produce हो चीज तब तक store करना जब तक वो उसको deliver करनी है जिब deliver करेंगे तो उसको after sales services देना तो यह जो हम उसको चीज provide करते हैं तो वो selling का process है तो जो सारे process है ultimately marketing के function है इसी पर हम बात करेंगे तो जो picture है इसको अगर गोर करें तो इसको आप याद रखेंगे तो आपको help होगी तो सबसे पहले आपके पास information होनी चाहिए यहां पर buying से starter लेकिन मैं information से बात करता हूं कि information होगी तो आप चीज बनाएंगे और उस चीज information जब आपके पास तो सबसे पहले आप supplier को access करते हैं कि हमारी demand यह हम इस तरह की quality की फलाँ चीज चाहते हैं हमें provide की जाए अब जब चीज बाय करते हैं तो ultimately आप उसको finishing की शकल में लेके आते हैं या उसी शकल में आप बेचते हैं तो sell करते हैं sell करने के लिए आपको customer तक transport करने पड़ती है जब तक transport या delivery का time नहीं आता तब तक आपने वह चीज अपने पास reserve करने होती है उसको store करना होता है store करने के बाद फिर आपके पास मुक्तलिफ चीजों के मुक्तलिफ order आ रहे होते हैं तो जो आपने जिस customer से जिस grade की जिस standard की product का promise किया था या आप जो product बना रहे हैं मुक जो marketing department होती है वो जब travel करती है उसको गाड़ी चाहिए जब वो गाड़ी पर जाते है तो उनको उसके expenses चाहिए कहीं stay करते हैं उनको खाना वाना चाहिए और जब वो किसी से मिलते हैं किसी को host करते हैं तो उनको कुछ न कुछ entertainment देनी पड़ती है तो यह सारी की सारी कर सकते हैं इसके इलावा जो marketing department हो रिस्क भी लेती है जब वो information लोगों से लेती है और अपनी चीजने वो मंगवाती है या खुद produce करते हैं तो उनको expectation होती है कि 1000 units हमारे sell होंगे जब वो 1000 units purchase करते हैं और उनका target होता है कि एक अफ़ते के अंदर एक महिने के अंदर वो ची marketing का तो हमने सारी बातें की कि information होनी चाहिए फिर आपने supplier से buying करनी होती है transportation sorting और यह सारी बाते हैं तो buying का process मैंने बता दिया कि supplier के साथ होता है कि आपने जो चीज आगे market की थी जो बेचनी है वो आप directly trade के business में तो buy करेंगे अगर आप manufacturing के business में है तो raw material purchase करेंगे उसको manufacturing करेंगे उसके बाद उसको sell करेंगे अपने जो customer जिनको target किया था जिन से अपने promise किया था या जिनोंने आपको order place किया था और delivery के लिए आपको व कि ऐसी भी production होती है जो चीज़ बनाने के बाद test and trial होते हैं और उसको कुछ नो कुछ time दिया जाता है कि वो आपके पास वो अपनी असल शेकल में आजाए हो सकता है कि उसको अपनी असल functioning के लिए 24 गंटे 48 गंटे 2 week एक मीना अपने पास store करना पड़े ताकि उसको जब and grading जैसे मैंने पहले बताया कि हर customer का एक अलग से order होगा size के मताबिक color के मताबिक function के मताबिक तो आपने वो चीज़ produce करने के बाद या buy करने के बाद उसको स्टेंटराइज grading करेंगे कि यह grade A की चीज़ें B की C की या color wise यह red है black है या यह size maximum जो full size है या medium size है या small size है तो उ दिलिवर करने होती है इसकी लवा marketing department को financing की जरूरत होती है और financing का matter overall भी होता है जब आप delivery करते है तो वह जब आपको payment करना चाहता है तो financing का matter होता है तो यह financing department काम करती है लेकिन उसको activate कौन करती marketing department करती है और risk taking का जैसे मैंने पहले बताया कि market को research करने के बाद information लेने के आपको एक idea होता है कि इतने order आएंगे लेकिन हो सकता है कि इतने order ना है लेकिन जो चीज़ आप बाय करते हैं वह आपका risk होता है तो risk आप लेके वह चीज़ बाय करते हैं और अपनी investment उसमें डालते है इसके लवा securing marketing information यह आपने हमने पहले ही बात कि थी कि मार्ट के पास information होगी कि का कस्मर क्या चाता है तो तभी आप जो product है वह design करके उसको deliver कर सकते हैं इसकी लवा marketing management एक marketing आपका फ़र्ज की department एक है overall organization जब होती है तो उसका एक finance department है, account department है, management है, marketing है, cost accounting department है, HR department है, मुक्तलिफ सारे उसके department function कर रहते हैं तो marketing का भी एक department होता है जो manage कर रहता है आ आपने सारे functions को, उसने ultimately क्या करना होता है कि उसने demand create करनी होती है ताकि जब जिस market को वो target करता है तो उदर से वो आपने customer को recognize करे हमारे customer क्या चाते हैं, कितने हैं, कहां पे हैं, हम उन से, तो marketing department को overall manage करने के लिए उसको demand create करना पड़ती है, जो product होती है, जो service होती है, जो organization क place या person जो है, सब को उसने ले के चलना होता है, एक information ले के demand आएगी, जो production department है, वो function करेंगी, production होगी, labor उसमें engage होगी, employees काम करेंगे, तब ही जाके थारी चीज़ने functioning होगी, जब product बनेंगी, वो sell होगी, उससे पैसा आएगा, business चलेगा, salaries मिलेंगी, और stakeholder, shareholders को उनका, जो required profit या जो debts वगरा है, वो आप payback कर सकेंगे, तो marketing management जो है, ये एक overall functioning जो इसकी होती है, बहुत critical होती है, important होती है, एक department के लिए, तो अगर overall आपको अगर किसी marketing management की example दें, तो एक बंदे से आप मिलते हैं, उसके पास आप जाते हैं, तो अगर वो फ़ल्द की आप जबान से व जो department है, इसकी जो एक overall firm होती है, company होती है, इसकी भी ला की नजर में एक अपनी personality होती है, तो उसकी जो जुबान होती है, जिस तरीके से हारी इनसान का एक organ function कर रहा होता है, इस तरीके से जो company होती है, उसके भी मुख्तलिफ organs होते हैं, like human being वो function कर रहा होते हैं, तो marketing department आप यही समझें, जिस तरीके से एक इनसान की जुबान जो इसमाल होती है, बात करने के लिए, communicate करने के लिए, क्या आप क्या सोच रहा है, क्या बात कहना चाहते हैं, तो marketing department भी वो ही function कर रहे होते हैं, तो जिस तरीके से इनसान के लिए, जिस तरीके से company के लिए marketing department, और करना ही जनरेट करना असल इसका function होता है, डिमांड कहां से जनरेट हो सकती है, एक तो नए customer और नई marketing research के बाद आपके पास आ सकते हैं, जिनको लोगों को आप बताएं, अपनी product के मतलिक और motivate करें, इसकी इलवा जो आपके existing partner होते हैं, जो होते हैं, customer होते हैं, उन से भी आ डिमांड जनरेट करते हैं, तो हम यह कह सकते हैं, कि marketing का असल function क्या है, डिमांड जनरेट करना, इसकी लवा बिल्डिंग profitable customer relationship भी यह marketing का function होता है, कि आपने customer के साथ इस तरीके से relationship करियर्ट करने होते हैं, कि वो आपको हमेशा profit दें, लास वाले customer आपको ना हूँ, आपके loyal जो customer है, वो आपको ज्यादा profit देते हैं, और जो आपका new customer होता है, उसको attract करना मुश्किल होता है, जो आपका already एक चीज इस्तमाल कर रहा है, आप उसको थोड़ी सी services दें, वक्तान वक्तान उसको call कर लें, और अपनी product के मुतलिक पूछे हैं, कि वो कैसी performance देरी, अगर को product ली, वो मुझे on कर रही है, मेरा ख्याल रखती है, तो इसके customer loyalty, customer retention और customer relationship create होते हैं, और आपकी आने वाले वक्त में नई product इतनी ही easily sell होती है, और जितना brand आपका दूसरे लोगों के पास होगा, उतना ही वो लोग उसको familiarize करेंगे, इन directly वो आपकी marketing होती है, तो marketing के function इतन कुसमें आगे होंगे, और मुझे इजादत दीजिए, अल्ला आफिस.